उदाहरण दस। परिमेय संख्या ऋण सात बटे तीन के दुगुने में क्या जोड़ें जिससे तीन बटे सात प्राप्त हो? हम उदाहरण दस का हल देखते हैं। तो देखिए, प्रश्न में जो कहा गया है कि परिमेय संख्या ऋण सात बटे तीन के दुगने में क्या जोड़ें जिससे तीन बटे सात प्राप्त हो। तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं ऋण सात बटे तीन का दुगुना। दुगुना का मतलब इसमें हमें कितना जोड़ना कितना गुणा करना होगा? दो का, यानी मिलेगा ऋण चौदह बटे तीन। अब प्रश्न में आगे सोचें तो क्या हो रहा है, इसमें क्या जोड़ें जिससे तीन बटे सात प्राप्त हो। तो मान लेते हैं कि ऋण चौदह बटे तीन में x जोड़ने पर क्या मिलेगा? प्रश्न अनुसार हमें मिलेगा तीन बटे प्राप्त होता है। ये कहाँ से आ रहा है? प्रश्नानुसार। तो इसे अब जो कथन हमारे पास है इसे गणितीय समीकरण के रूप में लिख लें, जैसे कि हमने पहले ही सीखा है। तो ऋण चौदह बटे तीन धन x बराबर तीन बटे सात। तो इस तरीके से हमें जो प्रश्न है वो गणितीय समीकरण के रूप में दिखाई दे रहा है। अब यदि हम इस समीकरण को हल करें और x का मान निकाल लें तो हमें प्रश्न का उत्तर मिल जाएगा। चलिए इसे हल करते हैं और इसको हल करने से हमें मिलेगा ऋण चौदह धन तीन एक्स बटे तीन बराबर तीन बटे सात। चलिए आगे हल करेंगे। हमारे पास जो समीकरण प्राप्त हुआ था वह है ऋण चौदह धन तीन एक्स बटे तीन बराबर तीन बटे सात। इसे आगे हल करने के लिए हमें मिलेगा ऋण चौदह धन तीन एक्स बराबर तीन गुणित तीन। कोष्टक हल कर लें तो क्या प्राप्त होगा? सात गुणित ऋण चौदह धन सात गुणित तीन एक्स बराबर तीन और तीन का गुणा करने पर मिलेगा नौ। अब सात और ऋण चौदह के गुणा से हमें कितना मिल जाएगा? ऋण अंठानवे धन सात तिया इक्कीस एक्स बराबर नौ। चलिए आगे हल करें और ये जो अंठानवे हमें इस पक्ष में मिल रहा है, यदि इसका पक्षांतर कर दिया जाए तो हमें मिलेगा नौ धन अंठानवे, क्योंकि ये यहाँ ऋणात्मक है, पक्षांतर होने पर यह धनात्मक प्राप्त हो जाएगा। अब इक्कीस एक्स बराबर अंठानवे और नौ को यदि हम जोड़ लें तो हमें मिलेगा एक सौ सात। चलिए आगे हल करते हैं।
हमें जो पद प्राप्त हुआ था वह है इक्कीस एक्स बराबर एक सौ सात। तो समानता के चौथे नियम से हमें मिलेगा x बराबर एक सौ सात बटे इक्कीस, यानी कि वह परिमेय संख्या जिसे हम ऋण सात बटे तीन के दुगुने में जोड़ें तो हमें मिलेगा तीन बटे सात। कौन सी होगी? एक सौ सात बटे इक्कीस। परिमेय संख्या ऋण सात बटे तीन के दुगुने में एक सौ सात बटे इक्कीस को जोड़ने पर मिलता है तीन बटे सात। यह हमारा अभिष्ट उत्तर होगा। इस प्रकार प्रश्न हल हुआ।